हेलो प्रेंज वेलकम नहीं चेनल आशा सच्छेनर आज हम आपको फियर इंट्रब्डे से जो घर में आसानी से मिल जाती है और चीन पड़ती है तो उससे मॉर्निंग मेकप आपको दिखाने जा रहे हैं कि किस तरह से हमको मॉर्निंग मेकप करना है बहुत सिंपल में है कोई foundation नहीं कोई किसी तरह का loose powder नहीं कोई compact नहीं कोई eyeshadow नहीं क्योंकि मॉर्निंग में यह सब तड़क बना का मेकप अच्छा नहीं लगता है हम कई बार विस्तरों से उठते हैं खास दोर से नुली मेरिट के लिए हम बताना चाहरे हैं कि सब को क्रेंज रहता है कि नुली मेरिट ब्राइट कैसी लग रही है तो हम को अच्छे से तयार हो के सब क सामने जाना चाहिए नहाने के बाद में हम किस तरह से तयार होएंगे फाइन मिनिट्स में वह आपको दिखाएंगे तो बुस्तों यह फिर एंड रवली है मार्केट में होतासा नहीं से कि सब भी जानते हैं काफी पुराणी है हम इसको 30 यह से यूज करने हैं और हमको बहुत अच्छी लगती है हम ज्यादा डार्प मेकप नहीं करते हैं लेकिन इससे जो ग्लो आता है कोई साइड इफेक्ट इसका नहीं है तो हम सैटिसपाइड ह हमने सचा हम आपको भी यह बता दें कि किस तरह से मतला एक वुमें गर्ल और खास्वर से नीली मेरिट जो होती है गर्ल तो उसको रूम से निकलने के बाद में अच्छे से अपना प्रेजेंटेशन देना चाहिए अच्छे से तयार होके सब के सामने जाना चाहिए जिससे क मेरी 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 अच्छे से मुकर होता है और ओर वन यह थे नाने दोने कि मे कामकरना होता है तो इस तरह का हम बता रहे हैं कि केवल तो वो पसीने के उससे उसका मेकप हमारा उत्रेने वह ही हम देखाने जाते हैं तो देखिए CTM का मतलब होता है वो हम समझा देते हैं आपको CTM का मतलब है क्लेंजिंग टोनर एंड मॉश्राइजिंग तो हम नाकर निकले हैं तो क्लेंजिंग हमारी अच्छे से होगी और टोनिंग की बात है तो अगर आपके पास दो सेकिंड का टाइम है तो आप कोटन के कपड़े में आइस क्यूब को लीजिए और गर्मी के मौसम का हम बता रहे ह इस पर राउंड शेप में हम इस तरह से चाड़ सकते हैं किसी भी हैंकी में आइस क्यूब को लेकर इस तरह से दो सेकिंड तक हम करते हैं तो हमार्तेश पर टोनिंग होगी और पसीने का काम बिल्कोल नहीं होगा गर्मी के मोसम में और किचिन में खास तो और से पसीने का काम होता है पसीना बहुत आता है हम चुप काम करते हैं तो उस से रिलिफ मिलेगा तक़ किसी पास विलन का, representing हम केबल टोनर दोभून लगाएंगे फेस में इस तरह से हमने यह टोनर लिया और यह देखें हमने इस तरह से प्रेस करें तप तपा कर छोड़ दिया है है हमारे टोनिंग का काम यह होता है कि जब हम हम फेस क्लीन करते हैं जिए स्क्रबिंग करते हैं या फेस वॉर्श करते हैं तो उससे हमारे जो बंदगी बाहर निकलती है पुर्ट के अंदर तो वह खुल जाते हैं उनको पैक करना बहुत जरूरी होता है तो इसलिए टोनिंग करना इसकिन के लिए बहुत आधर शिक्कार ह कोई भी मेकप अगरम करते हैं तो लीना टोनिंग और मोश्राइजी में दो काम आपके बताये हैं दूर्लेशें प्लस टोनिंग का हम अगए तोनी का हम लगाएगे क्यों कि गर्मी के ताइम में कई बार क्या होता है कि मोश्राइजर से पसीने बहुत आते हैं और जब हम गर्णी में काम करेंगे तो उन पसीने से और भी ज्यादा जो हमारा मेक अप होगा वह पैचे इसके रूप में हमको दिखाई देगा इसलिए मॉश्रायजर में कई बार पसीने की मात्रा निकलती है अपने-पने स्किन की प्रॉब्लम है किसी के निकलती है पसीने यह तो अलग अलग तो यह देखे हमें मुश्रायजर हमें मील गया तोनर अब हमारा यह यह तोनर है अच्छे से एब्सॉर्ब हो गया और टोनिंग का काम हो गया पिर से हम बता रहे हैं आईस क्यूप चे भी आप कर सकते हैं और अगर आपको का टाइम नहीं है तो फि में आपको काम करना होता है अब हम यह फेर हैं लबी बस इतनी काफी है एक फेस के लिए और आप देखें अब हम इसको फिंगर के बार हम कि मॉर्निंग मेक अप में ना तो हम कोई कॉंपेट यूज करेंगे और नहीं आईशेडों एक हेसं एक सिंपर मेक अपना चाहीं मॉर्निंग मेक अपने पाaobaum डियियो हुए। वह नाइट में अच्छा लगता है किसी take care लगता है और हम सोका रूटका अगर डार्क मेकप करके बैठ जाता है तो वह आखों को चुबने लगता है एक डी सेंस ही नजन नहीं आती इसलिए हमको बिल्कुल करना है और यह मेकप हमने यहां फिरन लबनी जो फेर्नेस का काम करती है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है इसमें और टाइफ आप इसकिन के लिए यूसपुल है इसको ले सकते हैं अगर आपके पास नीविया की है क्रेम तो भोवी ले सकते हैं और कोई भी वैनिशिं क्रीम आप ले सकते हैं, निविया है, पॉंच है और भी आपी सारी कम्टियां आप आरा निसे ले सकते हैं, यह देखे हमने केवल थोड़ा सा तेरा इंडबी को हमने लगाया, और थोड़ा सा गर्दन की साइट में, येर्स की साइट में हम लगाएंगे ये देखे, अधर आपको लगता है थोड़ा सा एक बार रखाई करने की बाद में, आपको और डार्क चाहिए, तो आप लगा सकते हैं ये देखे, इस जगे से जहां डार्क सर्क्रस होते हैं, अंडर आइस पर यहां हम दुबारा दबाएंगे, चिक बॉर्ण पर उससे थोड़ा और फेर्नेस अची दिखेंगे, आइब्रोस की उपर भी अंडर आइस के नीजे, यह देखे, यह हम दे लगाया, और आइब्रोस की उपर का जो पूर्शन है, आइब्रोस हमारी है, पेरेंड अभी लगी है, तो प्रीम को खुड़ा सा अटाएंगे, हलका सा प्रेस करते हुए, इसको नीट करेंगे, आइब्रो पर हम आइब्रो पैंसिल हलकी सी लगाएगे, जिससे की जो आइब्रो शेट थोड़ा सा डार्क हो जाए, और अगर हेर, हेर वहां थोड़े कम जाता है, तो आइब्रो इकॉल हो जाए, तो आइब्रो पर हम हलकी सी अच्छा लुक लाने के लिए, आइब्रो पैंसिल हलका से लगाया, बिंदी लगाए, और अब हम लिपिस्टिक लगाएंगे, काजल अगर हम यूज करते हैं, तो यह लेकमे का काजल है, जो हम लगा रहे हैं, हमने काजल लगाया, और मॉर्निंग मेक अप में लाइनर या मस्कारा हम नहीं लगाएंगे, उसकी आविशक्ता नहीं होती है, बड़ा अजीब सा लगता है, क्योंकि नैचरल वे में ही हमारा लुप दिखाई देना चाहिए, इसलिए हमने केबल काजल लगाया है, और अब लिपिस्टिक लगाएंगे, यह ब्ल्यू हैवन की लिपिस्टिक है, 60 नमबर है, आपको जो पसंद है आप यूज़ कर सकते हैं, वही लिपिस्टिक लगा सकते हैं, यह कौफी शेड है, और काफी अच्छा है, अगर आपके पास ब्रश है, तो हम पहले ब्रश की सायता से आउटलाइन करेंगे, और उसके बाद में लिपिस्टिक से हम लगाएंगे, अगर लिपिस्टिक है, तो हम आउटलाइन करके फिर लिपिस्टिक लगाएंगे, और ब्रश नहीं है तो कोई बात नहीं है, घर में जो अपने पास है, हम उसी से तैयार हुएंगे उसी का मेक अप करेंगे करना चाहिए हमको जो हमारे पास सामान है तो आउटलाइन हम यह ब्रश से करके बता रहे हैं आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं हमने आउटलाइन की लिप सकर छोटे हैं तो हम ब्रॉड करके बाहर की साइड में शो करते हुए आउटलाइन करेंगे और अगर बड़े हैं तो हम ज्यादा ब्रॉड नहीं लगाएंगे अंदर की साइड में लगाएंगे अब हम डायरेक्ट लिपिष्टिक से देखें फिल करेंगे आउटलाइन के बाद में आउटलाइन हम जो लिपिष्टिक शेड लगा रहे हैं उससे डार्क शेड की आउटलाइन करेंगे तो और भी अच्छा लगेगा एक नंबर का हम अंदर करेंगे और नहीं है तो कोई बात नहीं हम उससे लगाएंगे यह हमने लिपिष्टिक लगाए और देखिए वह को नैजरल वे में है नैजरल वे में जो हरूम से निकलके हम तही आर होते हैं उससी तरह से यह मेक अप होना चाहिए अगर आपको और भी थोड़ा सा लुक चेंज करना है तो हम डबल कोट कर सकते हैं डार्क लिपिष्टिक करना है तो उससी शेट कर हम डबल कोट करेंगे तो दोस्तों यह मौर्णिंग मेक अप जो बहुत एजी वे में है देखिए लुक जबकि सिंपल बिलकुल हमने क्रीम लगाई है आपको जरूर पसंद आया होगा यह सिंपल तयार होने का तरीका मौर्णिंग मेक अप का तरीका हैर आप किसी भी तरह कॉम करके क्लेचर वेरा लगा सकते हैं सिंपल जैसा भी आप नॉर्मल वे में रहते हैं वैसे हेर को बना सकते हैं तो यह देखिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको कैसा लगा कमेंट्स करना नहीं भूलिएगा अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करिए लाइक करिए शेयर करिएगा और अपने कमेंट्स करिएगा जिसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद